Hello guys, welcome to the channel. तो आज मैं आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ। ये एक इन्फॉर्मेशनल वीडियो है गाइस, किसी गेम प्ले के बारे में वीडियो नहीं है। इसमें जो अभी इंडिया के अंदर जो prime gaming अमेजन ने जो लॉन्च की है उसके बारे में ये इन्फॉर्मेशनल वीडियो है। तो गाइस अमेजन ने भी इंडिया में आ, पहले ये था कि भाई इंडिया में शायद prime gaming नहीं आएगा, बट अमेजन ने लास्ट में prime gaming को इंडिया में लॉन्च कर दिया है। तो आइए देखते हैं prime gaming के अंदर अपने को क्या-क्या मिलता है, गेमर्स के लिए क्या-क्या है इसके अंदर। तो इससे रिलेटेड ये सारी वीडियो है, एंड तक देखना गाइस। इसमें मैं आपको सारा दिखाऊंगा कि कैसे कहाँ से आपको prime gaming के अंदर एक्सेस करना है और कैसे आप prime gaming के अंदर क्या-क्या कंटेंट आप यूज़ कर सकते हो। तो आइए करते हैं शुरुआत गाइस। तो गाइस सबसे पहले अपने को अपना जो अमेज़न अकाउंट है उसके अंदर जाना है, लॉगिन करना है, जो भी अकाउंट है जिसके अंदर प्राइम है। तो सबसे अच्छी बात यह है गाइज़ कि जो हम बेसिकली आज के दिन प्राइम अकाउंट यूज़ कर रहे हैं, जिसके अंदर अपन वीडियोस, टीवी शोज़ वगैरह देखते हैं, उसी अकाउंट से ही अपन इसको भी एक्सेस कर सकते हैं। अलग से अपने को किसी भी तरह का कोई पैसा देने की किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। सबसे अच्छी बात यही है। तो सीधा अपने को उसमें प्राइम, जिस अकाउंट पे अपना प्राइम है उस अकाउंट के अंदर अपने को जाना है और वहाँ पे जाके prime gaming स्टार्टिंग में भी मिल सकता है आपको, या फिर आप सर्च में prime gaming सर्च करोगे तो आपको ये मिल जाएगा। तो इसमें जैसे लिखा है गेम्स मिलेंगे, गेम्स के साथ डीएलसी मिलेगा, मतलब आ, कुछ गेम्स मिलेंगे अपने को फ्री खेलने के लिए, और उसके साथ साथ जो गेम के अंदर का कंटेंट होता है, डीएलसी होते हैं, बंडल्स होते हैं, स्किन्स बंडल्स होते हैं, ऑपरेटर्स के बंडल होते हैं जैसे गेम्स के अंदर, वो सब अपने को इसके अंदर फ्री मिलने वाला है। तो लेट्स चलते हैं गाइज prime gaming की साइट पे, देखते हैं क्या होता है। तो जैसे मैंने अपने अकाउंट के अंदर लॉगिन कर लिया है और वहाँ से मैं अब prime gaming की साइट्स के ऊपर आ चुका हूँ। तो prime gaming की साइट के आने के बाद सबसे पहले अपने को यहाँ पे, जैसे मैंने तो एक्टिवेट कर रखा है, वैसे यहाँ पे ऑप्शन आता है कि एक्टिवेट prime gaming का, ठीक है। तो वहाँ से आप एक्टिवेट कर दोगे। एक्टिवेट करने के बाद ये जो जितना भी कंटेंट है उसको अपन, जो अपना प्राइम अकाउंट है उसके साथ फ्री एक्सेस है अपने को, मतलब इसमें से जो भी चीज़ें हैं इसको आप अपने साथ फ्री एक्सेस कर सकते हैं। तो ये है अपना बेसिकली, इसमें अभी ये शुरुआत है, तो इसके अंदर जो ज़्यादा चीज़ें डाली गई है वो है इन गेम कंटेंट का, जैसे FIFA 23 get in in game content. तो ये जो भी चीज़ें हैं पैक, मतलब अपने को उसके अंदर जो गेट इन गेम, ये सब उसके अंदर की चीज़ें मिलती है। उसके बाद दूसरा जो फेमस गेम है ये अपना कॉल ऑफ ड्यूटी, अभी मॉडर्न वॉरफेयर या वॉरजोन 2.0 जो आ रहा है, तो उसके अंदर भी अपने को बंडल मिल रहा है। ये जो बंडल है अपने को मिल रहा है, जिसमें गन की स्किन है, पिस्टल की स्किन है और ये सब है। गेट, गेट इन के कुछ नहीं करना है यहाँ पे, गेट इन गेम कंटेंट करना है और आपकी जो एक्टिविजन की जो भी आईडी है, जो भी अकाउंट है, जो कॉल ऑफ ड्यूटी का, वो आपको इसके साथ लिंक करना है। उस अकाउंट के अंदर ही अपने को बंडल फ्री मिल जाएगा, ठीक है गाइस। तो ये तो हो गया इन गेम कंटेंट का। उसके अलावा जैसे कुछ और गेम है अपना famous G T A, Apex Legend का भी बंडल है, कैंडी बंडल।
इसके अंदर एक ये स्किन है और ये ये उसका ऑपरेटर का वो है। और उसके अलावा अपने पास इसमें अभी लीग ऑफ लेजेंड्स हो गया, आज जीटीए का भी ऑनलाइन का है, ड्रग वॉर्स जो अभी जीटीए ऑनलाइन के अंदर जो ड्रग वॉर का जो नया डीएलसी आया है, जो अपडेट आया था अभी कुछ दिन पहले ही, उसके लिए भी अपने को इसमें कुछ फाइव लाख रुपीज़ का गे, गेम कंटेंट है। ये तो हो गया गाइस गेम कंटेंट की बात, जो गेम के अंदर जो अपन गेम खेल रहे हैं उसके अंदर जो कंटेंट मिल रहा है उसकी बात। उसके अलावा इसमें फ्री गेम्स भी हैं। ये तो इन गेम कंटेंट है, उसके बाद फ्री गेम है। अभी इसके अंदर सिर्फ ये आठ ही गेम है। क्वैक हो गया, स्पाइनेच हो गया, डेजर्ट चाइल्ड हो गया, ब्रदर से टेल ऑफ, मतलब अभी आठ ही गेम है। धीरे धीरे गेम ऐड होते जाएंगे। जैसे अपने एक्सबॉक्स गेम पास है, जैसे दूसरे हैं, जैसे प्ले स्टेशन का भी पी एस प्लस एसेंशियल है, उस तरह से गेम इसमें ऐड होते रहेंगे, गेम निकलते रहेंगे। जैसे अभी ये जो गेम्स हैं ये एंड इन फोर्टीन डेज है, फोर्टीन डेज, फोर्टीन सभी के ऊपर फोर्टीन डेज है, चौदह दिन के बाद नए गेम्स ऐड हो जाएंगे। तो ये चीज़ इसके अंदर है गाइस, तो ये अच्छी है। और जो इन गेम कंटेंट है ये अपने लिए परमानेंट मिलेगा अपने को, जो क्लेम का है। तो ये अपने लिए काफ़ी अच्छी बात है कि भाई अपने को भी इंडिया के अंदर भी ये प्राइम अपना लॉन्च हो गया है और अपने को एक ऑप्शन और मिल गया है। जैसे स्टीम है, एपिक है, गेम एक्सबॉक्स गेम पास है, उसके जैसे ही अपने को एक ऑप्शन और मिल गया है कि हम गेमर्स को जहाँ से कंटेंट मिल सके कम पैसे या मतलब फ्री ऑफ। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसके लिए अपने को अलग से कुछ नहीं करना। मोस्टली हमारे पास मैक्सिमम मान लो जितने भी हम हैं कि प्राइम अकाउंट अपने पास होता ही है, चाहे हम वीडियोस के लिए या शोज़ के लिए प्राइम अकाउंट है, मोस्टली मिल जाता है प्राइम अकाउंट, और अपने को उसी अकाउंट से ही ये सब कंटेंट फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। तो ये अपने लिए अच्छी बात है गाइस। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही गाइस। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like and subscribe, and thank you, thank you for watching the video. Thank you guys.